हेलो स्टूडेंट, जय हिंद। कैसे हैं आप? आपका स्वागत है हमारे क्विकली स्टडी यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं, देखिए विषय हमारा रहेगा गणित, जिसमें हमारी प्रश्नावली चल रही थी 8.2। देखिए जिसका पहला पार्ट था उसमें पाँच क्वेश्चन दिए थे, जिसमें हमने तीन क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चार से। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, साइन तीस प्लस टेन पैंतालीस माइनस कोसेक साठ डिग्री बटा सेक तीस डिग्री प्लस कोस साठ डिग्री प्लस कोट पैंतालीस डिग्री। देखिए मैंने आपको जब इस क्वेश्चन से पहले तीन क्वेश्चन करवाए थे उस टाइम मैंने आपको टेबल बताई थी इन मानों की। देखिए तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे। अगर आपको टेबल याद होती है तो आपको क्वेश्चन करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए आप पहले, इससे पहले वाली वीडियो है वो देख लीजिए, उसमें मैंने टेबल है आपको अच्छे से बताई है। और इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अब देखिए साइन तीस का मान क्या होता है। देखिए मैं आपको एक बार टेबल दिखा देती हूँ। ये रही वो टेबल जो हमने इससे पहले वाली वीडियो में आपको समझाई थी। ये मैंने खुद से बना के आपको समझाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले आप वो वीडियो देख लीजिए। ये रही टेबल जिसमें आपको छह थीटा दिए गए हैं, sine, cos, tan, cot, sec और कोसेक। इन सभी के मान दिए गए हैं। आपको सिर्फ वो साइन वाली लाइन है वो अच्छे से याद करनी है, उसके बाद आपके जो ये वाले हैं अपने आप याद हो जाएँगे। तो चलिए क्वेश्चन करते हैं आप। देखिए क्वेश्चन में हमसे पूछा है साइन तीस का मान। तो देखिए साइन तीस का मान होता है एक बटा दो प्लस, देखिए टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस का मान होता है एक माइनस कोसेक साठ डिग्री। देखिए कोसेक होता है वो होता है साइन का जस्ट अपोजिट होता है। तो देखिए कोसेक साठ डिग्री का मान अपने को बताना है, तो ये होता है दो बटा अंडररूट तीन, ये हो जाएगा बटे में। इसके बाद देखिए सेक तीस डिग्री का मान, देखिए सेक तीस डिग्री, सेक तीस डिग्री होता है दो बटा अंडररूट तीन प्लस, देखिए कोस साठ डिग्री, कोस साठ डिग्री और साइन तीस डिग्री दोनों का मान एक ही होता है।
तो ये हो जाएगा अपना एक बटा दो प्लस देखिए कोट पैंतालीस, अपने को बताना है कोट पैंतालीस तो कोट पैंतालीस और टेन पैंतालीस का मान होता है एक। इसके बाद देखिए यहाँ लघुत्तम लेंगे, ये आ जाएगा दो अंडर रूट तीन। इसके बाद देखिए यहाँ ये बचेगा अंडर रूट तीन प्लस दो अंडर रूट तीन माइनस चार। इसके बाद देखिए यहाँ लघुत्तम आएगा दो अंडर रूट तीन। अब यहाँ दो अंडर रूट तीन से गुणा करेंगे, अंडर रूट से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, अंडर रूट तीन यहाँ बचेगा चार प्लस। इसके बाद देखिए यहाँ दो अंडर रूट तीन से गुणा करेंगे, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, प्लस में बचेगा अंडर रूट तीन। प्लस यहाँ गुणा करेंगे दो अंडर रूट तीन का, तो यह आ जाएगा यहाँ पे दो अंडर रूट तीन। इसके बाद देखिए यह आ गया अपने पास अंडर रूट तीन प्लस दो अंडर रूट तीन माइनस चार बटे में आ जाएगा दो अंडर रूट तीन इंटू। इसके बाद देखिए यहाँ पे भाग में है, ऊपर जाएगा तो यह आ जाएगा गुणा में, ये हो जाएगा दो अंडर रूट तीन बटा आ जाएगा चार प्लस अंडर रूट तीन प्लस दो अंडर रूट तीन, ये से कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद देखिए अंडर रूट तीन और दो अंडर रूट तीन, ये हो जाएगा तीन अंडर रूट तीन माइनस चार बटा ये हो जाएगा चार प्लस देखिए दो और एक, ये हो जाएगा तीन अंडर रूट तीन। अब देखिए आप क्वेश्चन को यहाँ तक भी छोड़ सकते हैं और इसका आगे हर का परिमेयकरण भी कर सकते हैं। चलिए हम क्वेश्चन को थोड़ा और करते हैं। तीन अंडर रूट तीन माइनस चार बटा देखिए तीन अंडर रूट तीन प्लस का चार, देखिए जो बटे में संख्या होती है उसका अपोजिट साइन लेते हैं, तो हम हर का परिमेयकरण करेंगे तीन अंडर रूट तीन माइनस चार बटा तीन अंडर रूट तीन माइनस चार। इसके बाद देखिए ये हो जाएगा तीन अंडर रूट तीन माइनस चार का होल स्क्वायर बटे हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला बन रहा है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये होता है A square minus B square. ये हो जाएगा तीन अंडर रूट तीन का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर। एक बार इसे यही लिखते हैं ऐसे ही तीन अंडर रूट तीन माइनस चार का होल स्क्वायर बटे में आ जाएगा। देखिए तीन का स्क्वायर होता है नौ और ये अंडर रूट तीन है, बाहर आएगा तो ये हो जाएगा नौ इंटू तीन, ये हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस माइनस के सोलह। तो यहाँ माना जाएगा अपने पास देखिए तीन अंडर रूट तीन माइनस चार का होल स्क्वायर बटा देखिए सत्ताईस में सोलह गए तो अपने पास बचेगा ग्यारह।
इसके बाद देखिए, अब इसको सोल्व कर लेते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वेयर। तो ये होता है ए स्क्वेयर प्लस में B square minus two A B. तो यहाँ रख के अब इसको खोलते हैं। देखिए ए स्क्वेयर तीन अंडरूट तीन का स्क्वेयर प्लस चार का स्क्वेयर माइनस दो इंटू तीन अंडरूट तीन इंटू चार। ये आ जाएगा। देखिए तीन का स्क्वेयर होता है नौ इंटू अंडरूट में तीन है, जब स्क्वेयर करते हैं तो अंडरूट है वो कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा तीन प्लस ये हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा माइनस तीन दुआ छः और छः चौका हो जाएगा चौबीस अंडरूट तीन। इसके बाद देखिए हो गया सत्ताईस प्लस सोलह माइनस चौबीस अंडरूट तीन। इसके बाद देखिए सत्ताईस और सोलह को जोड़ते हैं तो हमारे पास मान आएगा, ये आ जाएगा तियालीस माइनस चौबीस अंडरूट तीन। तो ये हमारे पास मान आ गया इसका। अब देखिए यहाँ पे मान रखते हैं तो यह आ जाएगा अपने पास तियालीस माइनस चौबीस अंडरूट तीन बटा ग्यारह। ये आ जाएगा अपने क्वेश्चन का जो आंसर है वो आ जाएगा। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए पाँच को स्केयर साठ डिग्री प्लस चार सेक स्केयर तीस डिग्री माइनस टेन स्केयर पैंतालीस डिग्री बटा साइन स्केयर तीस डिग्री प्लस कोस स्केयर तीस डिग्री। देखिए फटाफट इनके मान रख देते हैं पाँच इंटू। देखिए कोस स्केयर साठ का मान होता है एक बटा दो। देखिए तो अपने को स्केयर दिया है तो ये हो जाएगा एक बटा दो का स्केयर प्लस चार इंटू। देखिए सैक तीस डिग्री का मान होता है दो बटा अंडरूट तीन। ये दो बटा अंडरूट तीन का स्केयर हो जाएगा माइनस टेन पैंतालीस का मान होता है एक। इसके बाद देखिए साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, ये हो जाएगा एक बटा दो का स्केयर प्लस। देखिए कोस तीस का मान होता है अंडर रूट तीन बटा दो, ये हो जाएगा अंडर रूट तीन बटा दो, ये हो जाएगा स्केयर। देखिए वैसे भी एक फॉर्मूला होता है sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक। जब देखिए दोनों थीटा का मान एक होता, सॉरी दोनों थीटा का मान है बराबर होता है तो इसका मान आता है हमेशा एक आता है। देखिए sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक। देखिए कंडीशन होनी चाहिए जब थीटा का मान है दोनों में इक्वल हो तब इनका जो मान आता है वो आता है एक। अब यहाँ देखिए जब इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास मान भी एक आएगा। देखिए इसको सोल्व करते हैं, ये आ जाएगा पांच बटा चार प्लस चार इंटू दो का हो जाएगा चार और अंडररूट है कैंसिल हो जाएगा, यह आ जाएगा तीन, यह आ जाएगा एक। इसके बाद देखिए यह आ जाएगा एक बटा चार प्लस यह आ जाएगा तीन बटा चार। इसके बाद देखिए यह आ जाएगा पाँच बटा चार प्लस यह आ जाएगा सोलह बटा तीन माइनस एक और यह आ जाएगा देखिए चार बटा चार। इसके बाद देखिए यहाँ पे लघुत्तम लेंगे बारह, तो यह आ जाएगा पाँच इंटू तीन प्लस सोलह इंटू चार माइनस बारह और ये देखिए चार से चार कैंसिल हो जाएगा और एक आ जाएगा बटे में। इसके बाद देखिए मान आएगा अपने पास पंद्रह प्लस चौसठ माइनस बारह बटे में आ जाएगा बारह। इसके बाद देखिए चौसठ, देखिए पंद्रह में से बारह गए तो अपने पास मान आ जाएगा तीन, यह आ जाएगा बारह, यह आ जाएगा सिक्सटी सेवन बटा बारह, यह आ गया हमारे पास इसका मान सतासठ बटे बारह। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प का औचित्य दीजिए। देखिए अपने को क्वेश्चन दे रखा है टू टेन तीस डिग्री बटा वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री। तो देखिए दो इंटू टेन तीस का मान होता है एक बटा अंडररूट तीन, ये हो जाएगा एक बटा अंडररूट तीन प्लस एक बटा अंडररूट तीन का स्क्वायर। देखिए इसको सॉल्व करेंगे आ जाएगा दो बटा अंडररूट तीन बटे में हो जाएगा एक प्लस। देखिए जब अंडररूट तीन का स्क्वायर करते हैं तो यहाँ से अंडररूट है वो हट जाता है और आ जाएगा तीन, तो यह हो जाएगा एक बटा तीन। इसके बाद देखिए दो अंडररूट तीन, यहाँ पे लघुत्तम आएगा तीन और ये हो जाएगा चार बटा तीन। इसके बाद देखिए दो अंडररूट तीन, अब ये यहाँ पे भाग में है ऊपर आएगा तो ये हो जाएगा गुणा में, यह आ जाएगा तीन बटा चार। इसके बाद देखिए यहाँ से दो दुआ चार ये कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा तीन बटा अंडररूट तीन इंटू दो। इसके बाद देखिए अपने पास मान आएगा तीन बटा दो अंडररूट तीन। अब इसका हर का परिमेयकरण करते हैं, अंडररूट तीन से गुणा करते हैं, अंडररूट तीन से गुणा, तो ये आ जाएगा अपने पास तीन अंडररूट तीन बटा दो इंटू तीन। ये तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा और मान आ जाएगा अंडररूट तीन बटा दो। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस बटा वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस। तो यहाँ देखिए टेन पैंतालीस का मान होता है एक, ये आ जाएगा एक माइनस एक बटा हो जाएगा एक प्लस एक, ये आ जाएगा अपने पास जीरो बटा दो। तो यहाँ से इसका मान आ जाएगा, वो आ जाएगा जीरो शून्य। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए साइन टू ए बराबर टू साइन ए है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। अपने को क्वेश्चन दे रखा है साइन टू ए बराबर टू साइन ए। देखिए माना माना ए बराबर है जीरो। देखिए ए कोई थीटा है और ए बराबर मान लिया जीरो। अब यहाँ से देखिए पहले इसकी लेफ्ट हैंड साइड, देखिए साइन टू ए, ये हो जाएगा साइन टू ए का मान है अपने पास जीरो, ये आ जाएगा साइन जीरो डिग्री और साइन जीरो डिग्री का मान होता है जीरो। तो ये आ गई अपनी लेफ्ट हैंड साइड। इसके बाद देखिए right hand side, right hand side है अपने पास टू साइन ए, देखिए टू साइन और ए का मान है अपने पास जीरो डिग्री। अब देखिए दो गुना साइन जीरो का मान होता है जीरो, तो यहाँ भी आ जाएगा अपने पास जीरो डिग्री, जीरो आ जाएगा साइन जीरो का मान। ये आ गया अपने पास जीरो। तो अपनी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के बराबर है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, टू टेन तीस डिग्री बटा वन माइनस टेन स्क्वायर तीस डिग्री, अपने को इसका मान बताना है। देखिए दो इंटू टेन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा अंडर रूट तीन, बटे में हो जाएगा एक माइनस एक बटा अंडर रूट तीन का स्क्वायर, ये हो जाएगा दो बटा अंडर रूट तीन, बटे में हो जाएगा एक माइनस एक बटा तीन। इसके बाद देखिए ये हो जाएगा दो बटा अंडर रूट तीन बटा, देखिए यहाँ से लघुत्तम लेंगे तो आ जाएगा तीन और यहाँ गुणा करेंगे आ जाएगा तीन माइनस एक। यहाँ से अपने पास मान आ जाएगा दो बटा अंडर तीन इंटू, देखिए ये यहाँ पे भाग में है, जब इधर आएगा तो ये आ जाएगा गुणा में, ये हो जाएगा तीन बटा दो, ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा। देखिए तीन में से एक गया तो अपने पास बचेगा दो, ये रहा दो और ये दो इसे कैंसिल हो गया और ये आ गया तीन बटा अंडर रूट तीन। हर का परिमेयकरण करेंगे, अंडर रूट तीन से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा अपने पास तीन अंडर रूट तीन बटा तीन, यहाँ से मान आ जाएगा अंडर रूट का तीन।
अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और अपना जो डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन में आपको दिक्कत है तो आप शेयर कर सकते हैं क्वेश्चन और पूछ सकते हैं मुझसे कोई भी क्वेश्चन से रिलेटिव कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो। इसके बाद है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि टेन ए प्लस बी बराबर अंडर रूट तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बटा अंडर रूट तीन है तो देखिए इसका जो मान आएगा वो आएगा ज़ीरो डिग्री से ज़्यादा आएगा और नाइन्टी डिग्री से कम आएगा। जहाँ पे ए बड़ा है बी से तो ए और बी के मान ज्ञात कीजिए। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अपने को दे रखा है टेन ए प्लस बी बराबर अंडर रूट तीन है और टेन ए माइनस बी बराबर दे रखा है एक बटा अंडर रूट तीन है। अब यहाँ से देखिए अपन दोनों तरफ़ थीटा ले लेते हैं, जिसे थीटा से थीटा है वो कैंसिल हो जाएगा और अपने पास ए प्लस बी के मान है वो आ जाएँगे। तो अपनी इस साइड तो है थीटा है और इस साइड ले लेते हैं तो यह आ जाएगा टेन ए प्लस बी बराबर, ये यहाँ पे रख लेते हैं टेन अंडर रूट तीन। तो यहाँ देखिए टेन अंडर रूट, देखिए क्वेश्चन दिया है अपने को टेन ए प्लस बी बराबर है अंडर रूट तीन और दिया है टेन ए माइनस बी बराबर है एक बटा अंडर रूट तीन के। ये वाली पहली समीकरण है और ये वाली है दूसरी। अब देखिए यहाँ से टेन अंडर रूट तीन का मान है कितने डिग्री के बराबर होता है, तो देखिए टेन ए प्लस बी बराबर, देखिए अंडर रूट तीन का मान है वो टेन साठ डिग्री के बराबर होता है। यहाँ लिख देंगे टेन साठ डिग्री। इसके बाद देखिए टेन से टेन है कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री। ये हो गई अपनी समीकरण तीन। इसके बाद देखिए टेन ए माइनस बी बराबर, देखिए एक बटा अंडर रूट तीन जो टेन का मान होता है वो होता है तीस डिग्री के बराबर, तो यहाँ से आ जाएगा टेन तीस डिग्री। तो देखिए टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। यह आ जाएगी अपनी समीकरण चार। देखिए अब समीकरण तीन और चार से अपन ए और बी की मान ज्ञात कर सकते हैं। समीकरण तीन व चार से ए व बी के मान।
देखिए ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। देखिए प्रतिस्थापन विधि से किया है यहाँ समीकरण को जोड़ने पर। तो देखिए यहाँ पे ये दोनों अलग अलग चिन्ह के हैं तो ये हो जाएँगे कैंसिल, बी सी बी कैंसिल हो जाएगा और ए और ए हो जाएगा दो ए। यहाँ साठ प्लस तीस हो जाएगा नब्बे और यहाँ ए बराबर आ जाएगा अपना पैंतालीस डिग्री। इसके बाद देखिए ए का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखेंगे तो ये आ जाएगा पैंतालीस डिग्री प्लस बी बराबर साठ डिग्री, यहाँ बी बराबर आ जाएगा पंद्रह डिग्री। तो देखिए हमसे क्वेश्चन में पूछा था ए और बी के मान। तो देखिए अपने पास जो ए कोण है वो आया है 45 डिग्री का और कोण बी आया है अपने पास 15 डिग्री का। अपन से यही पूछा था और कंडीशन भी दे रखी थी कि जो कोण आएगा वो आएगा ज़ीरो से बड़ा और 90 से छोटा। ए प्लस बी के मान है वो आएँगे 90 डिग्री से तो आएँगे छोटे और इससे आएँगे बड़े। तो अगर दोनों को जोड़ते हैं तो देखिए 45 प्लस 15 ये आते हैं 60। 60 डिग्री है वो 90 डिग्री से तो छोटा है लेकिन 0 डिग्री से हो जाएगा बड़ा। इसी के साथ जो हमारी प्रश्नावली थी 8.2 ये हो गई कंप्लीट। Thank you guys, video कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएँ और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।